नमस्कार साथियों, आज फिर से हम हिंदी व्याकरण का जो पाठ चल रहा था शब्द विचार, उसमें अपन ने उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद देख लिए थे। अब हम नेक्स्ट जो देखने जा रहे हैं दो नंबर का, रचना के आधार पर। रचना के आधार पर, रचना के आधार पर शब्द भेद कौन-कौन से हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको इनका वर्गीकरण समझाया था, जिसमें रचना के आधार पर आपको बताए थे इसके तीन भेद होते हैं, तीन प्रकार होते हैं। नंबर एक, रूढ़। रूढ़ शब्द कौन सा होता है? रूढ़ शब्द। नंबर दो, यौगिक शब्द, यौगिक शब्द। नंबर तीन, योगरूढ़, योगरूढ़ शब्द। तो कितने प्रकार के होते हैं रचना के आधार पर? तीन प्रकार के, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। अब एक एक को, वन बाय वन को हम स्पष्ट करते हैं कि रूढ़ किसे कहते हैं। रूढ़ का मतलब होता है स्थायी, यानी एक ही निश्चित अर्थ हो गया है। वह शब्द, वह वस्तु का नाम या स्थान का नाम या व्यक्ति का नाम जो प्राचीन काल से, लंबे समय से किसी एक अर्थ के लिए रूढ़ हो गया है। किसके लिए? किसी एक निश्चित अर्थ के लिए रूढ़ हो गया है, वह रूढ़ शब्द कहलाता है। निश्चित हो गया है वह अर्थ जो निश्चित हो गया है वो शब्द क्या कहलाएगा? रूढ़ शब्द कहलाएगा। जैसे कहने का मतलब मैं लिखता हूं उदाहरण में स्त्री, यह प्राचीन काल से, हमें पता नहीं है कब से यह निश्चित किया गया, ये शब्द इसका अर्थ औरत होता है, कब से निश्चित किया गया ये हमें पता नहीं है। अतः वह शब्द क्या कहलाएगा? रूढ़ शब्द कहलाएगा। वह नाम जो किसी वस्तु का हो, व्यक्ति का हो या किसी स्थान का नाम हो, वह किसी एक आदिकाल से किसी एक निश्चित अर्थ के लिए प्रयुक्त होता है, प्रयोग में लिया जाता है, वह शब्द क्या कहलाएगा? रूढ़ शब्द कहलाएगा। या दूसरे तरीके से इस प्रकार भी कह सकते हैं, जब किसी शब्द का अर्थ टुकड़े करने पर नहीं निकले, यानी कोई शब्द को हम तोड़ देते हैं, टुकड़े कर देते हैं तो उसका अर्थ नहीं निकलता है, तो उस शब्द को हम क्या कहेंगे? रूढ़ शब्द कहेंगे। इसी प्रकार से जैसे मानव है, इसी प्रकार से जैसे आदमी है, इसी प्रकार से कोई अन्य नाम है जैसे महेश, जिस प्रकार से रमा शब्द है, ये क्या है? ये रूढ़ है। किसी एक अर्थ के लिए, एक निश्चित अर्थ के लिए यह जाने जाते हैं, इसलिए इसे हम क्या कहेंगे? रूढ़ शब्द कहेंगे। समझ में आया? दूसरा है यौगिक शब्द। कौन सा है? यौगिक शब्द। नाम से स्पष्ट हो रहा है, इसमें मूल शब्द जो है वह योग है। कौन सा शब्द है? योग। योग से अभिप्राय क्या है? मतलब जोड़ना, यानी वो शब्द जो किसी दो शब्दों से मिलकर जुड़ा हो, वह शब्द जो किसी दो शब्दों से मिलकर जुड़ा हो उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। लेकिन यदि उसका टुकड़ा कर दिया जाए, यानी उसको पृथक कर दिया जाए, तो भी अर्थ में किसी प्रकार की भिन्नता नहीं आती है, उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। किसे कहेंगे? जो दो शब्द से मिलकर बना है। उदाहरण के लिए जैसे भोजनालय, भोजनालय ये शब्द है। अब इसमें दो शब्द हैं, एक तो कौन सा है? भोजन, और दूसरा आलय। दो शब्द हैं, दोनों शब्द से मिलकर यह शब्द बना है भोजनालय। अब इसको हम अलग-अलग कर दें तो भी वही अर्थ है, और यदि इसको जोड़ दें तो भी इसका क्या होगा? वही अर्थ निकलेगा। इसमें किसी प्रकार की कोई भिन्नता नहीं होती है। तो वो शब्द क्या कहलाएगा? यौगिक शब्द कहलाएगा। चर्चा करते हैं योग रूढ़, यानी जो शब्द यौगिक भी है और जो रूढ़ भी है, यानी जो दो शब्दों से मिलकर बना भी है लेकिन किसी तीसरे अर्थ के लिए वो क्या हो गया है? रूढ़ हो गया है, निश्चित हो गया है, वह शब्द योग रूढ़ शब्द कहलाता है। जैसे उदाहरण के लिए मैं बताऊं आपको, गजानन। क्या है? गजानन। अब इसमें देखिए दो शब्द हैं, एक तो है गज और दूसरा क्या है? आनन। दो शब्द हो गए ना, तो ये दोनों मिलकर बने हैं गजानन, तो ये यौगिक भी हो गया। लेकिन यह किसी तीसरे अर्थ यानी अन्य अर्थ के लिए यह रूढ़ हो गया है, अन्य अर्थ के लिए निश्चित हो गया है। जैसे ही आप गजानन शब्द का प्रयोग करेंगे, गजानन शब्द बोलेंगे तो उसका स्पष्टतः अर्थ निकल जाता है गणेश।
क्योंकि तीसरा अर्थ निकलता है, क्योंकि तीसरे अर्थ के लिए यह रूढ़ बन गया है, इसलिए इसे क्या कहेंगे? योग रूढ़ शब्द कहेंगे। समझ में आ रहा है आपको? तीन प्रकार का होता है रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द वो है जो परंपरा से चले आ रहे किसी निश्चित अर्थ के लिए प्रयोग होते हैं, परंपरा से आदिकाल से चले आ रहे हैं, जिसकी उत्पत्ति का हमें पता नहीं है, वो शब्द क्या कहलाते हैं? रूढ़ शब्द कहलाते हैं। अर्थात दूसरे रूप में हम ये भी कह सकते हैं कि जिस शब्द का टुकड़ा करने पर कोई अर्थ नहीं निकलता है तो वो शब्द रूढ़ शब्द कहलाता है। नंबर दो, यौगिक शब्द। यौगिक शब्द के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। नाम से स्पष्ट हो रहा है इसमें मूल शब्द क्या है? योग। योग का मतलब जोड़ना, यानी वह शब्द जो दो शब्दों से मिलकर बना है और अलग-अलग करने पर भी उसके अर्थ में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं आता है, तो उस शब्द को हम क्या कहेंगे? यौगिक शब्द कहेंगे। जैसे भोजनालय, विद्यालय, इसी प्रकार से रसोई घर, ये क्या है? यह यौगिक शब्द कहलाएंगे। इन्हें हम क्या कहेंगे? यौगिक शब्द कहला कहेंगे। जैसे रेलगाड़ी है, रेलगाड़ी में दो शब्द हैं, रेल गाड़ी, दोनों को जोड़ दीजिए, रेलगाड़ी शब्द बनता है। अलग-अलग कर दीजिए तो भी वही अर्थ निकलता है। इसलिए ये शब्द क्या कहलाएंगे? यौगिक शब्द कहलाएंगे। बात करते हैं योग रूढ़ की, तो योग रूढ़ जो यौगिक भी है और किसी तीसरे अर्थ के लिए रूढ़ हो गया है, वो शब्द जो दो शब्दों से मिलकर बना है लेकिन किसी तीसरे अर्थात अन्य अर्थ के लिए रूढ़ हो गया है, निश्चित हो गया है, तो उसे हम क्या कहेंगे? योग रूढ़ शब्द कहेंगे। जैसे गजानन, जैसे नीलांबर, जैसे पीतपट। जिस प्रकार से जितने भी आपने बहुव्रीहि के उदाहरण देखे होंगे वो सारे बहुव्रीहि के उदाहरण योग रूढ़ शब्द में आते हैं, वो सारे योग रूढ़ में होंगे। इसी प्रकार से एकदंती है, लंबोदर है, ये तीसरे अर्थ के लिए रूढ़ बन गए हैं, इसलिए इनको योग रूढ़ शब्द कहते हैं। समझ में आया होगा आपको, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। अब बात करते हैं तीन नंबर की। तीसरा नंबर कौन सा है? तीसरा नंबर है विकार के आधार पर। किसके आधार पर? विकार के आधार पर। तीसरा है विकार के आधार पर शब्द भेद। विकार के आधार पर। अब बात करते हैं विकार। विकार क्या है, तभी हम इसके भेद को समझ पाएंगे। विकार किसे कहते हैं? अर्थात जिस शब्द पर, जिस शब्द पर किसी लिंग, वचन, कारक, काल का प्रभाव देखा जाए देखा जाए तो वो विकार के आधार पर कहलाता है, अर्थात प्रभाव पड़ता है या नहीं पड़ता है। एक तो पड़ता है, प्रभाव पड़ता है, और दूसरा नहीं पड़ता है, तो वो शब्द इस आधार पर दो प्रकार के होंगे, यानी एक तो होगा विकारी और दूसरा होगा अविकारी। अविकारी। विकारी शब्द कौन सा कहलाएगा? जिस शब्द पर किसी लिंग, वचन, कारक, काल का प्रभाव पड़ता है, उसमें तो क्या होगा? प्रभाव पड़ता है, यानी लिंग, वचन, कारक, काल के आधार पर उसमें परिवर्तन आ जाता है, तो वो तो कहलाएगा विकारी शब्द। और जिस शब्द पर किसी लिंग, वचन, कारक, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, नहीं पड़ता है, तो वो कहलाएगा अविकारी शब्द। समझ में आ रहा होगा आपको विकारी और अविकारी में क्या अंतर है। इन चीजों को ध्यान में रखना है। जिस पर लिंग, वचन, कारक, काल का प्रभाव पड़ता है वो विकारी है, जिस पर नहीं पड़ता वो क्या कहलाते हैं? अविकारी। पड़ता है तो विकारी और नहीं पड़ता है तो अविकारी शब्द कहलाएंगे। अब समझते हैं कि ये कौन-कौन से होते हैं, इनके बारे में मैं आपको बताता हूं। विकारी शब्द नंबर एक, विकारी शब्द किसे कहेंगे? जिस शब्द पर किसी लिंग, वचन, कारक, काल का प्रभाव पड़ता है तो वो क्या कहलाएगा? तो वह विकारी शब्द कहलाता है, विकारी शब्द कहलाता है।
यानी जिस पर लिंग वचन कारक काल का प्रभाव पड़ता है तो वो विकारी शब्द कहलाता है। उदाहरण के लिए जैसे कोई भी संज्ञा है, क्या है? कोई भी संज्ञा, सर्वनाम है, विशेषण है या क्रिया है, वो क्या कहलाते हैं? वो सारे विकारी शब्द कहलाते हैं। कौन-कौन से? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, इन चार को विकारी शब्दों में शामिल किया जाता है। अब हम वन बाय वन करके इन पे भी प्रकाश डालेंगे, चर्चा करेंगे। इससे पहले हम अविकारी शब्द भी देख लेते हैं। नंबर दो, अविकारी शब्द। अविकारी शब्द, अविकारी शब्द किसे कहते हैं? अविकारी शब्द जिस शब्द पर, जिस शब्द पर किसी लिंग, किसी लिंग, वचन, कारक, काल का कोई प्रभाव, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तो वह अविकारी शब्द कहलाता है, शब्द कहलाता है। समझ में आया आपको? विकारी शब्द जिस पर प्रभाव पड़ता है और अविकारी शब्द जिस पर प्रभाव नहीं पड़ता है वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, अवयव, क्या है? अवयव आदि, ये क्या कहलाते हैं? ये अविकारी शब्द कहलाते हैं। आप चाहे किसी भी लिंग में प्रयोग करें, किसी भी वचन में प्रयोग करें, किसी भी कारक के साथ प्रयोग करें, किसी भी काल में आप प्रयोग करें, इसके अर्थ में किसी प्रकार का, इस शब्द में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आता है, इसलिए इन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं। समझ में आया होगा। ये थे आपके शब्द विचार। शब्द विचार विचारों के बारे में मूलतः जो तीन भेद थे, कौन-कौन से? पहला भेद आपको बताया रचना के उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा बताया आपको रचना के आधार पर, और तीसरा बताया विकार के आधार पर। इसके अतिरिक्त भी विद्वानों ने भिन्न-भिन्न माने हैं, जैसे समूहवाची, अर्थ के आधार पर, प्रयोग के आधार पर और भी भेद इन्होंने स्वीकार किए हैं, लेकिन मूलतः वर्गीकरण में आपको केवल ये तीन ही ध्यान रखने हैं। तीन आधारों पर आपको शब्द विचार ध्यान में रखना है। कौन सा? उत्पत्ति के आधार पर, नंबर दो रचना के आधार पर, और नंबर तीन विकार के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर इसके पांच भेद होते हैं, रचना के आधार पर तीन भेद होते हैं और विकार के आधार पर इसके दो भेद होते हैं। समझ में आया आप लोगों को? अब हम यहां से शुरू करेंगे। किससे? विकार के आधार पर जो शब्द बताए आपको वो चार प्रकार के बताए हैं। संज्ञा, विकारी शब्द हैं जो चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। अब वन बाय वन करके इन पे चर्चा करेंगे। तो देखते हैं संज्ञा किसे कहते हैं। विकारी शब्द में सबसे पहला लेते हैं संज्ञा। संज्ञा पे चर्चा करेंगे। विकारी शब्द, विकारी शब्दों में पहला है संज्ञा। संज्ञा किसे कहते हैं? हम प्रथम क्लास से, तृतीय क्लास से हम पढ़ते आ रहे हैं संज्ञा। संज्ञा किसे कहते हैं? किसी भी नाम को हम क्या कहेंगे? संज्ञा कहेंगे। संज्ञा किसे कहेंगे? किसी भी नाम को हम संज्ञा कहेंगे। संज्ञा वह नाम जो किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसका हो सकता है? व्यक्ति का हो सकता है, स्थान का हो सकता है, किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसी स्थान का हो सकता है, या किसी वस्तु का नाम हो सकता है। का नाम, किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु का नाम क्या कहलाता है? संज्ञा कहलाता है। संज्ञा के बारे में आप लोग अच्छी प्रकार से जानते हैं। आप तीसरी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, तीसरी में भी पढ़ा, चौथी क्लास में भी पढ़ा, पांचवी में भी, छठी में भी, निरंतर हम पढ़ते रहे हैं रहे हैं। तो उसमें संज्ञा किसे कहते हैं? तीसरी क्लास में हमने पढ़ा था किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। वही बात यहाँ पर भी लागू होती है। यह किसी नाम को ही हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं, चाहे वह नाम किसी व्यक्ति का हो, चाहे स्थान का हो, चाहे किसी वस्तु का नाम हो। जैसे उदाहरण के लिए हम देखें, उदाहरण उदाहरण में यदि देखते हैं, जैसे मान लीजिए मेरा ही नाम है मनोहर, मनोहर व्यक्ति का नाम है। इसी प्रकार से स्थान का नाम लेते हैं, जैसे जयपुर एक निश्चित स्थान का नाम है। जैसे इसी प्रकार से जोधपुर, जोधपुर भी एक स्थान का नाम है। इसी प्रकार से यदि मैं कहूं कक्ष, कक्ष भी एक स्थान का नाम है। इसी प्रकार से वस्तु के बारे में जब हम बात करें, श्यामपट्ट, श्यामपट्ट, तो यह एक वस्तु का नाम है। इसी प्रकार से यदि मैं कहूं कि पंखा, ये भी क्या है, एक वस्तु का नाम है। तो ये वस्तु के नाम, व्यक्ति के नाम या किसी स्थान के नाम है, वो सब क्या कहलाएंगे, संज्ञा कहलाएंगे। उन्हें हम क्या कहेंगे, संज्ञा कहेंगे। संज्ञा के भेद कौन-कौन से होते हैं, या कहें संज्ञा के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, संज्ञा कितने प्रकार की होती है, ये भी हम पूर्व में पढ़ चुके हैं, पहले पढ़, पढ़ चुके हैं कक्षाओं में। प्रकार इसके मूलतः तीन ही प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। कौन-कौन से हैं? नंबर एक, पहला प्रकार है व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा। नंबर दो, दो नंबर पे आता है जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। नंबर तीन पर देखते हैं तो तीन नंबर पे आता है भाववाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। समझ में आया कितने प्रकार हुए? तीन प्रकार। विविध विद्वानों ने पांच प्रकार भी बताए, किसी ने तीन प्रकार भी बताए, लेकिन वो सारे कहाँ से भेद कर लिए हैं? जातिवाचक को तोड़कर और भेद बना लिए हैं, जैसे समूहवाचक बना लिया, द्रव्यवाचक बना लिया, लेकिन वो भेदों में गिनते नहीं है, क्योंकि क्योंकि वो सारे जातिवाचक संज्ञा में आ जाते हैं, समाहित तो होते हैं। इसलिए मूलतः संज्ञा के मात्र तीन प्रकार ही होते हैं। पहली व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरी जातिवाचक संज्ञा, तीसरी भाववाचक संज्ञा। अब इन्हीं का अर्थ इन्हीं में निहित होता है। देखिए यहाँ पर क्या आया है, व्यक्तिवाचक यानी व्यक्ति का बोध करवाता है। इसमें देखते हैं जातिवाचक यानी जाति का बोध करवाता है, समूह का बोध करवाता है। इसी प्रकार से बहुवचन हो गया, क्योंकि समूह में बहुवचन होता है, बहुवचन का बोध करवाता है, तो वहां पर जातिवाचक। और यहां पर देखिए किसका बोध करवा रहा है, भाव, यानी भावों का बोध करवाने वाली संज्ञा क्या कहलाती है, भाववाचक संज्ञा कहलाती है।
जाति व्यक्तिवाचक संज्ञा को लेते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? किसी व्यक्ति अथवा एक वचन नाम का, एक वचन नाम का बोध कराए, बोध कराए, उसे हम क्या कहेंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहेंगे। अब यहां पर देखिए क्या आ गया है, व्यक्ति, यहां भी व्यक्ति। इससे ही हम स्पष्ट कर लेते हैं कि यह संज्ञा कौन सी है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अब उदाहरण यदि इसके लेते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा के, अभी मैंने आपको उदाहरण बताए भी हैं। एक वचन होना चाहिए, क्या होना चाहिए? एक वचन होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। जैसे मैं लिखूं रमा, एक वचन है या बहुवचन है? एक वचन है। इसी प्रकार से मैं लिखूं कि मोहन, एक वचन है। इसी प्रकार से मैं लिखूं जयपुर, एक वचन है। इसी प्रकार से मैं लिखूं बाड़मेर, इसी प्रकार से लिखूं मुंबई, इसी प्रकार से अन्य वस्तुओं के नाम ले लेते हैं, जैसे टेबल, इसी प्रकार से स्टूल, स्टैंड, बस। क्या है ये? एक वचन है। एक वचन होने के कारण से ये कौन सी संज्ञा के अंतर्गत आते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। समझ में आया होगा आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा वह होती है जो किसी व्यक्ति अथवा एक वचन का, एक वचन नाम का बोध करवाती है, वह व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाती है। अब बात करते हैं नंबर दो, जातिवाचक संज्ञा। कौन सी है? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा में मैंने आपको बताया कि जातिवाचक संज्ञा वह कहलाती है जो किसी समूह का, किसी जाति का या बहुवचन का बोध करवाती है। किसी समूह का या किसी जाति का या बहुवचन का बोध होता है, बहुवचन नाम का, इन तीन चीजों को ध्यान में रखना है। क्या होगा? कोई समूह का नाम होगा या किसी जाति का नाम होगा या वह बहुवचन का समूह होगा, यानी बहुवचन का बोध होगा। वह संज्ञा शब्द जो किसी समूह का या जाति का या बहुवचन का बोध करवाती है वह क्या कहलाती है? जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। कौन सी कहलाएगी? जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा कहलाएगी। उदाहरण के लिए हम लेते हैं, उदाहरण में जैसे मानव है, मानव, मानव में सभी आ गए, जैसे स्त्री है, पुरुष है, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, सभी एक समूह है। समूह होने के कारण से यह कौन सी संज्ञा कहलाएगी? जातिवाचक संज्ञा कहलाएगी। जैसे जानवर, अब जानवर में कोई एक तो है नहीं, जानवर में भी एक समूह है, वह कोई पशु भी हो सकता है। पशुओं में जैसे हिरण है, भैंस है, ऊंट है, सारे वो क्या कहलाते हैं? जानवर कहलाते हैं। इसलिए ये एक समूह है, समूह को बोध करवाती है, इसलिए इसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। और उदाहरण लेते हैं, जैसे और उदाहरणों में उसी प्रकार से जैसे महिलाएं या महिला, महिला, महिलाओं का, औरतों का एक समूह है, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार हम और भी ले सकते हैं, बहुत से ऐसे उदाहरण हैं जो जातिवाचक का बोध करवाते हैं। जैसे शिक्षक गण, शिक्षक गण, तो यहां पर एक समूह बन गया, तो समूह का बोध करवा रहा है ये, इसलिए इसे जातिवाचक संज्ञा कहेंगे। समझ में आया आपको जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा जो किसी समूह का बोध करवाए या जाति का बोध करवाए या बहुवचन का बोध करवाती है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब बात करते हैं भाववाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा? भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा जो व्यक्ति में निहित भावों का बोध कराए, जैसे अच्छा, बुरा, क्रोध, ईर्ष्या, ग्लानि, द्वेष, हंसी, खुशी, सुख, दुख, ये क्या है? ये मानवीय भाव हैं। इन भावों का बोध कराने वाली संज्ञा क्या कहलाती है? भाववाचक संज्ञा कहलाती है। जैसे उदाहरण के लिए हम लेते हैं मानव। मानव शब्द है, मानव एक जातिवाचक संज्ञा है, लेकिन इसको हम भाववाचक संज्ञा में बदलते हैं तो क्या बन जाएगा? मानवता। क्या बन गई? मानवता। इसी प्रकार से दानव है तो दानव का क्या बन जाएगा? दानवता। जैसे ईर्ष्या है, ईर्ष्या, इसी प्रकार से सुंदर शब्द है तो सुंदर का क्या बन जाएगा? सुंदरता। तो ये क्या है? ये भाववाचक संज्ञा है। इनको हम क्या कहेंगे? भाववाचक संज्ञा कहेंगे। समझ में आया होगा आपको। तो संज्ञा कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। व्यक्तिवाचक जो किसी व्यक्ति या एक वचन का बोध करवाती है, जातिवाचक जो किसी समूह, किसी जाति या बहुवचन का बोध करवाती है, भाववाचक जो मनुष्य में निहित विविध भाव, हर्ष, शोक, ग्लानि, ईर्ष्या, द्वेष, प्रसन्नता, खुशी, दुख, सुख, इनका बोध करवाती है, वो भाववाचक संज्ञा कहलाती है। जातिवाचक संज्ञा को भी भाववाचक में बदल सकते हैं और व्यक्तिवाचक संज्ञा को भी भाववाचक में बदल सकते हैं। इसलिए आप इस बात को ध्यान रखें कि सर यहाँ तो ये आया था, जैसे कक्ष आ गया, कक्ष शब्द तो कौन सा है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है, लेकिन यहाँ पर हम इसे जातिवाचक में बदलें तो कक्ष, कक्षाएं इस प्रकार से कर दिया, तो यहाँ बहुवचन हो गया, तो किसमें आ गया? जातिवाचक में आ गया। इसी प्रकार से जैसे सुंदर शब्द है, यह तो विशेषण है, लेकिन यहाँ पर सुंदरता शब्द जुड़ जुड़कर यह भाववाचक संज्ञा में परिवर्तित हो गया। तो कहने का मतलब यह इनको हम बदल सकते हैं, परिवर्तित भी कर सकते हैं। समझ में आया होगा संज्ञा का पोर्शन आपको अच्छी तरह से, संज्ञा क्या है। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, इनके बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद। एक बार फिर से मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं, जो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, जिससे कि समय-समय पर आपको ये विषय वस्तु उपलब्ध हो सके। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।